Hello all, hope you guys are doing good. So आज हम बात करने वाले हैं Angular 14 मेजर रिलीज पर। सो Angular 14 Angular 13 के बाद एक मेजर रिलीज हुआ है, बहुत अच्छे फीचर्स हैं, डेवलपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छे इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं। तो बात करते हैं वन बाय वन करके, ठीक है। सो Angular blog, angular dot I O एक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है और मैं ब्लॉग पर आता हूँ तो यहाँ पर एक सारे के सारे अपडेट्स दे रखे हैं, ठीक है। वन बाय वन करके बात करेंगे तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कितने अपडेट्स आए हुए हैं। सो मैं एक, एक अपडेट को इम्प्लीमेंट करके दिखाऊंगा विजुअल स्टूडियो कोड से standalone कंपोनेंट्स को, और नेक्स्ट जो है नेक्स्ट tutorial में कभी देख लेंगे, ठीक है। सो कौन कौन से, पहला standalone component, ठीक है। First one is standalone, second one is typed Angular form, third one is page title accessibility, and fourth one is which is very important extended developer diagnostic, ठीक है। सो वन बाय वन करके हम बात कर लेंगे, लेकिन मैं इंप्लीमेंटेशन standalone कंपोनेंट्स का दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं standalone कंपोनेंट्स की। So basically standalone name से ही पता चलता है कि कुछ ये अलग सा component है, मतलब component जैसा अभी तक दिखता है, अभी तक हम प्रीवियस वर्जन में ऐसे ही बनाते आए हैं और सेम स्ट्रक्चर दिखता है, ठीक है। अभी इसमें सिर्फ दो प्रॉपर्टी नया इंट्रोडक्शन हुआ है, दो एट्रीब्यूट और ऐड हो गई हैं component के अंदर। First one is standalone, second one is import. So import is कुछ देखा सा लग रहा है, करेक्ट है। सो कहाँ पर देखा हुआ है हम लोगों ने, ये देखा हुआ है angular app dot module dot T S के अंदर ये इंपोर्ट सेक्शन। और ये इंपोर्ट सेक्शन किस लिए यूज होता है, यहाँ पर हम डिपेंडेंसी को इंजेक्ट करते हैं, जो थर्ड पार्टी मॉड्यूल्स होते हैं उसको यहाँ पर इंजेक्ट करते हैं। इसका मतलब है कि किसी component में जो थर्ड पार्टी मॉड्यूल्स होते हैं या Angular के मॉड्यूल्स हैं उन पर डिपेंडेंसी हटा दी गई है। So module dot T S file को उसकी, उसकी डिपेंडेंसी रिमूव करने की कोशिश करी गई with the help of standalone components की। सो अभी मैं इंप्लीमेंट करके बताऊंगा कि इसका यूज क्या है, ठीक है। Second is typed Angular form. So typed Angular Angular form reactive form से ऐसे हम इसको इंप्लीमेंट करते थे फॉर्म, ठीक है। फॉर्म ग्रुप, फॉर्म कंट्रोल की हेल्प से एक फॉर्म, डायनेमिक फॉर्म या स्टैटिक एचटीएमएल फॉर्म क्रिएट करके उसमें वैलिडेशन या इनपुट वैल्यू सेट करना या गेट करना, दोनों चीजें कर सकते थे, ठीक है। अभी तक तो अभी तक इसमें प्रॉब्लम क्या थी, प्रॉब्लम ये थी जो डिफाइंड वैल्यूज हैं उसके अलावा अगर मैं कोई वैल्यूज मतलब गेट करने की कोशिश करूंगा, मतलब डॉट लिव्स, तो लिव्स इज डिफाइंड है, ठीक है। एक प्रॉपर्टी लिव्स बना हुआ है फॉर्म ग्रुप के अंदर, अगर मैं यहाँ पे ईमेल डाल दूं तो वो नहीं एक्सेस होगा, वो एरर दे देगा। तो इम्प्रूव कैसे करा गया, तो form group and form form control को चेंज करके untyped form group and untyped form control को इंट्रोड्यूस करा गया। सो मैं कोई भी अनडिफाइंड प्रॉपर्टी को इनहेरिट कर सकता हूँ, बस ये कि अनडिफाइंड आउटपुट देगा रादर देन कि वो एरर थ्रो करे, ठीक है। सो ये बहुत अच्छा अपडेट है।
बेस्ट प्रैक्टिसेस देख सकते हैं क्या क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, ये हमेशा फॉलो भी करनी चाहिए while coding. Third, third one is which is very important, streamline page title accessibility. अगर आपको याद है हर component का जो टाइटल होता है, अगर मैं जाऊं डिफॉल्ट component में, उसका टाइटल, हर component का टाइटल यहीं पर डिक्लेयर होता था। अभी भी डिक्लेयर Angular टिल Angular 13 यहीं पर डिक्लेयर होता था। सो अगर मुझे इसको कहीं पर, आ, मतलब कहीं पर इसका चाहिए टाइटल है, आ, क्या है, तो इसको मुझे किसी वेरिएबल में या किसी प्रॉपर्टी में स्टोर करके फिर मुझे एक्सेस करना पड़ता था। और अभी क्या है, अभी जहाँ पे आप राउटिंग डिक्लेयर करते हो, राउटिंग में एक प्रॉपर्टी और अटैच कर दो टाइटल, जो मर्जी वो टाइटल डाल दो। इससे क्या होगा कि आप राउट एट्रीब्यूट से जैसे ही राउटिंग का नेम है component में फेच करते हैं तो वो सारे उसका टाइटल भी गेट हो जाएगा। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही यूजफुल होने वाला है। Fourth one is extended developer diagnostic. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है डेवलपर्स के लिए, क्योंकि आप जब कभी कोडिंग कर रहे हो तो कई बार क्या होता है कि टाइपो एरर्स होती हैं, ठीक है। वो टाइपो एरर्स कहाँ देखने को मिलता है? टाइपो एरर्स आपको कभी कहीं पर भी आउटपुट, मतलब कहीं पर भी एरर दिखाई ही नहीं देगा। मतलब आपका अगर ऐप रन करते हो तो ऐप रन हो जाएगा, कंपाइल हो जाएगा, रन हो जाएगा, लेकिन वो एरर कहाँ दिखाई देगा? जब मैं कंसोल पे जाके देखूंगा, इंस्पेक्ट करूंगा, कंसोल पे जाके देखूंगा, तब मुझे एरर दिखाई देगा, ओ अच्छा कुछ ये इसमें प्रॉब्लम है। सो उसको इन्होंने ओवरकम किया कैसे? आप जब भी टाइप करोगे वो वहीं का वहीं एरर शो कर देगा। अब मोस्टली सारे डेवलपर्स, मैं सारे डेवलपर्स ने ये गलती एक बार जरूर करी होगी, जब ये एनजी मॉडल डिफाइन करना होता है तो ये वेरिएबल जो ब्रैकेट्स हैं, स्क्वायर ब्रैकेट्स हैं, बनाना, बनाना ब्रैकेट्स एंड स्मॉल ब्रैकेट्स, वो इंटरचेंज होते हैं। So this is the correct way, ठीक है। लेकिन आप जब आप किसी कॉम्प्लेक्स फॉर्म में या कोई बड़े फॉर्म में काम कर रहे होते हो तो ये कई बार ऐसा होता है कि ब्रैकेट एक्सचेंज होते हैं और ये पता नहीं चलता रन टाइम में, कंपाइल टाइम में, ठीक है। ये इशू है क्या, वो पेज ब्लैंक दिखने लगता है ब्राउजर पर आप जाओगे तो कैसे देखते थे अभी तक, कंसोल पे जाने के बाद दिखता था, अभी क्या है वो यहीं के यहीं दिख जाएगा, ठीक है, कि आप कुछ टाइपो एरर कर रहे हैं। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये बहुत यूजफुल होने वाला है ये वाला भी अपडेट। सो एक्सटेंडेड डायग्नोस्टिक के लिए कुछ कुछ चेंज आपको सेटिंग में करना पड़ेगा। वो क्या सेटिंग्स है, मैं चाहूँ पैक टी एस कॉन्फ़िग और जेसन में, यहाँ पर स्ट्रिक्ट टेम्पलेट को ट्रू करना है। एक्सटेंडेड डायग्नोस्टिक के अंदर डिफॉल्ट कैटेगरी, ये तीन कैटेगरी होती हैं, वार्निंग, एरर एंड सप्रेस, या third one is suppress. So suppress में क्या है कि क्या होता है कि आपको एरर दिखाना ही नहीं है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ, आपको एरर नहीं दिखाना, तो we can change to suppress. Error तो वो एरर फॉर्म में दिखाएगा, वार्निंग तो वो वार्निंग फॉर्म में दिखाएगा, ठीक है। So T S config file में कुछ सेटिंग्स करनी पड़ती हैं, then diagnostic extended developer diagnostic enable हो जाएगा, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको इस वीडियो में बोला था कि मैं standalone component को इम्प्लीमेंट करके दिखाऊंगा, सो गेट सेट को, तो विजुअल स्टूडियो को मैं ओपन करता हूँ। तो यहाँ पर दो component है, customer component and app component. So app component default होता है, मैं ऐप मॉडल और टीएस फाइल को भी ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। ये फाइल बहुत यूजफुल होने वाली है। तो अभी तक हम, हम लोग क्या करते थे, कोई भी component क्रिएट होता है सो उस component को डिक्लेरेशन में इंटीग्रेट करते थे, इंजेक्ट कर देते थे, और कोई भी थर्ड पार्टी मॉड्यूल हो या एंगुलर का कोई मॉड्यूल हो उसको कहाँ पे इंजेक्ट करते थे, इंपोर्ट सेक्शन के अंदर। करेक्ट है, कोई डाउट नहीं यहाँ तक। अब स्टैंड अलोन के लिए कुछ चीजें करनी पड़ती हैं। पहला है कि जिस component को हमें स्टैंड अलोन बनाना है उस component को डिक्लेरेशन सेक्शन से रिमूव करना है, ठीक है। सो आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज बता देता हूँ, मैंने इस ऐप में एंगुलर मटेरियल को इंजेक्ट करा है। सो मैं आपको वो दिखाऊंगा कि उसका यूज क्या है। एंगुलर मटेरियल होता क्या है, that is similar as Bootstrap, सिर्फ ऐप को डिजाइन करने के लिए यूज होता है, ठीक है। Is nothing related with the coding. So जैसे कि मैंने पहले स्टेप बताया कि डिक्लेरेशन सेक्शन से वो रिमूव करना होता है, so I remove it from here. कहाँ पे रखना है, इंपोर्ट सेक्शन के अंदर। ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, Angular 13 टू Angular 14, क्योंकि अभी तक हम डिक्लेरेशन सेक्शन के अंदर ही सारे कंपोनेंट्स को डालते थे। अब क्या है, मैं बात कर रहा हूँ कि इंपोर्ट सेक्शन के अंदर डालना है, ठीक है। मैंने सेव कर दिया component app dot module dot T S file को, ठीक है। अभी मैं component में आता हूँ। नाउ कस्टमर component को मैंने चेंज कर दिया। नाउ कस्टमर component का मैं क्या करने जा रहा हूँ, उसको स्टैंड अलोन बनाना है। सो, इसमें एक एट्रीब्यूट है स्टैंड अलोन, उसको ट्रू करना होता है, अदरवाइज ये एरर थ्रो करेगा। सी मेरी ऐप ऑलरेडी रनिंग मोड में है, सो आप देखोगे यहाँ पर कुछ एरर दे रहा है। ये एरर क्यों दे रहा है, क्योंकि जो component है उसको मैंने इंपोर्ट सेक्शन के अंदर डाला है, which is against the Angular rules. अभी मैंने क्या करा, इसको स्टैंड अलोन को ट्रू कर दिया। अभी मैं जैसे इसको सेव करूंगा तो ये एरर रिमूव हो जाएगी, ठीक है, कंपाइल सक्सेसफुली। सो इस तरीके से स्टैंड अलोन ऐप को, स्टैंड अलोन कंपोनेंट्स को क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन इसका यूज क्या है और फर्दर यूज क्या है। सी जैसे मैंने आपको बताया कि एंगुलर कंपोनेंट्स, एंगुलर मटेरियल को मैंने इस ऐप में इंटीग्रेट करा है। अगर मैं एक बटन बनाऊं, ठीक है, लेट सपोज मैं एक बटन क्रिएट करता हूँ, उस बटन का नाम रखता हूँ मैं सेव, ठीक है, और कस्टमर component को मैं ऐप component पर लोड कर देता हूँ। कैसे लोड करना है, सिलेक्टर कॉपी करना होता है और ऐप component पे आऊँ, within tag copy and paste, ठीक है, टैग क्लोज्ड। सो ये अभी तक करते आए ये चीज़, कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर मैं ब्राउजर पे जाऊँ, लोकल होस्ट 4200, सो मुझे कस्टमर component और ऐप component दोनों लोड होते हुए दिखाई देगा और बटन भी आ गया। अगर आप बटन देख रहे हो इसमें कोई भी सीएसएस नहीं है, ठीक है, लेकिन जैसा मैंने आपको बता रखा है कि एंगुलर मटेरियल को मैंने इंटीग्रेट कर दिया है। So let's add the Angular material CSS. So customer component में आओ, जहाँ पे बटन है, एंगुलर मटेरियल एक इसका होता है मैट हाइफन बटन, ठीक है, इसको मैं सेव कर दूं।
सो अब अगर आप देखोगे अभी भी कुछ चेंज नहीं हुआ है, ठीक है, करेक्ट है। क्यों कुछ चेंज नहीं हुआ है? क्योंकि मैंने एंगुलर मटेरियल को इंटीग्रेट कर तो लिया है, लेकिन अभी तक उसको कहीं पर डाला नहीं है, मतलब उसकी, उसका मॉड्यूल कहीं पर इंजेक्ट नहीं कर रहा है। सो अगर मैं इस मॉड्यूल को इंजेक्ट करूं यहाँ पर, जैसे कि अभी तक हम करते आ रहे हैं, इसको मैं सेव कर दूं, सो आप देखोगे बटन का स्टाइल एंड कलर चेंज हो जाएगा। वेट, रिफ्रेश इट, सॉरी, ये थे stand alone. So stand alone में ये इंपोर्ट काम नहीं करता है, ठीक है, इस वजह से ये नहीं आ रहा है। अगर मैं same button copy and paste कर दूं ऐप component में और मैं इसका रख दूं सेव वन, ठीक है, सेव इट। सो आप देखोगे ऐप component वाला बटन चेंज हो गया, लेकिन कस्टमर component का नहीं चेंज हुआ। क्यों नहीं चेंज हुआ? क्योंकि customer component is now an stand alone app, stand alone component, ठीक है, और उसका इंपोर्ट से कोई लेना देना नहीं है। तो वो सारी डिपेंडेंसी हमें स्टैंड अलोन की इसी component में डिक्लेयर करनी होती है विद इन इंपोर्ट। इंपोर्ट क्या है, वो एरे, एरे, अ, फॉर्म में एक्सेप्ट करता है, क्योंकि कई सारी और, और डिपेंडेंसीज हो सकती हैं। सो कॉमा करके एज इट इज डालना होता है सारी की सारी। अब मैं इसको सेव करूँ, सो आप देखोगे कि कस्टमर component और ऐप component पे दोनों के दोनों बटन के स्टाइल चेंज हो चुका होगा, करेक्ट है। सो ये बेनिफिट है स्टैंड अलोन component का यूज करने का। और क्या डिफरेंस है, उसकी डिपेंडेंसी ऐप डॉट टी एस की डिपेंडेंसी रिमूव हो जाती है when we use stand alone, ठीक है। ये बहुत यूजफुल है और अब ये इंटरव्यू में क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। सो स्टैंड अलोन की हमने बात कर ली इस ट्यूटोरियल में। नेक्स्ट हम बात करेंगे, नेक्स्ट कई सारे इसमें और जो चीजें हैं, जैसे एंगुलर टाइप फॉर्म है या पेज टाइटल एक्सेसिबिलिटी है, इस पर हम बात करेंगे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। So thank you for watching this tutorial and please subscribe this channel if you have not yet subscribed and share with your friends and colleague. Press the bell icon. So if you have any question, you can share me on the Facebook and Instagram. You can also put the question in the comment section. ठीक है, आप comment section में question डाल सकते हैं। I will be very happy to answer. So we'll see you in next tutorial. Thank you. Bye.